जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग tilak ventures लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करेंगे। कल इस कंपनी ने quarter 3 के रिजल्ट के नतीजे जारी किए हैं। नतीजे बेहद अच्छे नहीं रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद कल इसमें अपर सर्किट लगा और इसका शेयर प्राइस अब ऊपर की तरफ बढ़ने लगा है। तो इस वीडियो में हम लोग यही जानने का प्रयास करेंगे कि अब आगे इसमें क्या हो सकता है, इसका नेक्स्ट टारगेट क्या रहेगा, हमें इस कंपनी के शेयर को बाई करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए या बेच कर निकल जाना चाहिए। एक एक चीज़ पर विस्तार से बात होगी। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, कंपनी का नाम है tilak ventures लिमिटेड। यह एक फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है और कमोडिटी trading भी करती है। इसका मार्केट कैप है दो सौ पचासी करोड़ रुपया और शेयर प्राइस है बाईस रुपये दो पैसा। यह कल अपर सर्किट लगने के बाद बढ़कर बाईस रुपये के आसपास आया है, वरना जब लोअर सर्किट में था तो बीस रुपये के आसपास चला गया था। और मैंने अपने पीछे के tilak ventures वाले वीडियो में बताया भी था कि इसका एक सपोर्ट लेवल बीस रुपये कुछ पैसा था, उसके बाद यह शेयर प्राइस बढ़ना शुरू होगा और वहाँ से यह अपर सर्किट लगा है। हाई लगा चुका है चौवन रुपये चार पैसा का। अब बात करें इसके बोर्ड मीटिंग की, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की जो मीटिंग हुई थी वो कल यानी कि अट्ठाईस जनवरी को हुई थी और इस मीटिंग में कंपनी ने quarter 3 के रिजल्ट के नतीजे जारी किए हैं। तो अब हम लोग इसके quarter 3 के रिजल्ट के जो नतीजे हैं उस पर बात करते हैं। देखिए, कंपनी ने जो quarter 3 के रिजल्ट जारी किए हैं उसमें कंपनी ने बताया कि उसका रेवेन्यू, मुनाफा और जो अर्निंग पर शेयर है हर एक चीज़ कम हुआ है पिछले क्वार्टर के मुकाबले। इस कॉलम में quarter 3 के रिजल्ट के नतीजे दर्शाए गए हैं और यह पिछले क्वार्टर का नतीजा है इस कॉलम में, और ये जो कॉलम है पिछले साल के जो quarter 3 के रिजल्ट के नतीजे रहे हैं उसको इसमें दर्शाया गया है। अभी देखिए, कंपनी का रेवेन्यू quarter 3 में बीस पॉइंट जीरो सात लाख का हुआ है, जबकि यह क्वार्टर टू में सत्ताईस पॉइंट तीन तीन लाख का था। देखा तो सीधे सीधे करीब साढ़े सात लाख का नुकसान हुआ है कंपनी को इस क्वार्टर में। और वहीं अगर पिछले साल के quarter 3 से तुलना करें तो बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। पिछले क्वार्टर में कंपनी का रेवेन्यू दो सौ सत्रह पॉइंट पाँच नौ लाख था। सोचिए लगभग दो सौ लाख का नुकसान हुआ है कंपनी को साल भर में। अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें, जो टैक्स देने के बाद कंपनी के पास बचता है, तो वो माइनस में माइनस छियासठ पॉइंट पाँच आठ लाख है, यानी कि कंपनी को छियासठ लाख का नुकसान हुआ है। वहीं क्वार्टर टू में बात करें तो कंपनी को इक्कीस पॉइंट पाँच तीन लाख का प्रॉफिट हुआ था। अगर पिछले साल के quarter 3 की बात करें तो कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स चौवालीस पॉइंट पाँच तीन लाख था, तीन लाख था, यानी कि पिछले साल quarter 3 में कंपनी को चौवालीस साढ़े चौवालीस लाख का मुनाफा हुआ था, इस बार छियासठ लाख का लॉस हुआ है। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो अर्निंग पर शेयर भी इस बार बढ़ा नहीं है बल्कि कम हुआ है जीरो पॉइंट जीरो वन, जो कि पिछले क्वार्टर में जीरो पॉइंट जीरो टू था और पिछले साल के quarter 3 में जीरो पॉइंट जीरो फोर रुपया था। तो आपने देखा quarter 3 के रिजल्ट के नतीजे अच्छे नहीं हैं, इसमें हर एक चीज़ पिछले क्वार्टर के मुकाबले कम है, घाटा में है। अब बात करें कि आगे क्या हो सकता है, तो देखिए अभी तो अपर सर्किट लगा है तो एक सप्ताह तक इसमें अपर सर्किट चलेगा, जो इस, ये आने वाला सप्ताह है उसमें मार्केट खुलेगा तो। और इसमें अपर सर्किट जो लगा है इसी की बदौलत कंपनी का शेयर प्राइस अट्ठाईस से तीस रुपये तक पहुंच सकता है, जो पिछली बार यहाँ तक गया था। तो इसमें जो नए लोग हैं उनको तो बाई करने के कोई रिकमेंडेशन नहीं देगा अभी। बाकी जिनके पास इस कंपनी के शेयर हैं, अगर आप में लॉन्ग टर्म कैपेसिटी है तो तीन साल वेट कर सकते हैं, तो आप इसको होल्ड कीजिए।
वरना मेरा सलाह ये है कि आपको अगर बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है तो आप बेच कर निकल जाइए। और नुकसान मैं मान के चलता हूँ जो तीस पैंतीस रुपये के आसपास या उससे ऊपर खरीदेंगे उन्हीं को हो रहा होगा, बाकी जो लोग तीस रुपये के आसपास खरीदे होंगे उनको ज़्यादा नुकसान नहीं हो रहा होगा। तो अगर आप ज़्यादा नुकसान नहीं उठाना चाहते हैं तो एक सही समय देकर इसको बेच कर निकल सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।